नमस्कार स्वागत है आपका इस वीडियो में आज बात मोहमत कैफ के डेडिकेशन की उनके करियर की लेकिन उनके करियर के साथ-साथ उन्होंने महिंत जिंग धोनी के लिये जो इस वक्त पर संदेश दिया वो भी बहुत एहम है कि महिंदर सिंग धोनी की ये परस्टनालिटी अब तक सामने निकल कर नहीं आई थी, उनके आज के जीवन के बारे में हम बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, महिंदर सिंग धोनी पर एक फिल्म भी बन चुकी है, उसमें भी उनके बारे में बहुत कुछ पताया गया है, ल चाहे वो कप्तानी के फ्रंट से हो, चाहे वो छोटे शेरों से आने वाले क्रिकेटर्स के फ्रंट पे हो, चाहे वो एक आकरमक बल्लेबास के फ्रंट पर हो, एक विकेट कीपर हो, एक कप्तान हो, इन सारी चीजों पे बहुत अच्छे तरीके से हाइलाइट, बहुत अच् यह बल्लेबाजी लोड़ खड़ा गई थी, अच्छा, मुझे याद है कि श्रीराम रागवन उस वक्त पे आउट होए थे और उसके बाद जो है, वो महिंदर सिंग धोनी की बारी आई थी बल्लेबाजी करने की, और जब महिंदर सिंग धोनी की बारी आई बल्लेबाजी करन तो कहीं न कहीं खिलाडी पहले ही रेकरगनाईज हो जाता है कि यह यह खिलाडी है लेकिन महिंदर सिंग धोनी का आना अचानक से लंबे-लंबे बालों वाला एक खिलाडी आया जो कि टीम इंडिया में पहले कभी नहीं देखा गया था इस तरह का और एक बहुत छोटे शहर स जो अभी अभी एक अलग राज्य बना था जारखंड और वो एक क्रिकेट सर्गल के तौर पर नहीं जाना जाता था आज भी अगर आप जारखंड को देखें तो आप कह सकते हैं कि वहां से होकी बहुत जादा पॉपुलर है वहां पे लेकिन आप जारखंड को अभी भी ज जब महेंदर सिंग धुनी टीम इनिया में आये और पहला ही मैच खेल रहे थे और रन लेने में जब महांद कैफ और वो क्रीज के दौरान दोडे पिछ के दौरान और दोनों में कम्मिनिकेशन गैप हुआ हाना हाना और महेंदर सिंग रन आउट हो गए अच्छा ये भी द चिटगाओं की बात में आपको बता रहा हूं उसके बाद मुहमत कैफ जाते हैं ड्रिसिंग रूम में वापस और महेंदर सिंग दोनी क्योंकि देखिए चोटे शेरों से आने वाले लड़कों को पहले तो मौका नहीं मिलता है और जब मौका मिलता है तो उनके ओपर ये द बाजों की ही सूची देखे तो आप देखिए रिशफपन्त हला की डिली से जरूर खेले लेकिन वो निकल कर आते हैं रोड़की से और इसके अलावा भी अगर आप क्रिकेटर्स को देखें चाहें वो खिदार जादब हो वो भी हला की पुरे से आते हैं लेकिन उस तरह के जो हम कहते हैं कि बेंगलूरू बैटिंग क्लास या मुंबई बैटिंग क्लास या प्रॉपर डेली बैटिंग क्लास या फिर कोलकाता बैटिंग क्लास वहां से कोई निकल कर बहुत जादा क्रिकेटर्स नहीं आए इस दौरान भारत के टीर 2 और टीर 3 जो सिटीस थे वहां काफिया साफ तौर पर कहते हैं कि उस वक्त पे जब महेंदर सिंग धोनी से उन्हें बात की तो कहीं भी देखकर उन्हें ऐसा नहीं लगा कि कोई खिलाडी बहुत जादा डिसपॉइंटेड है बहुत जादा मायूस है या बहुत जादा नाराज है इस तरह की चीछ से कि वह पहले ही मैच पे बिना खाता खोले आउट हो चुका है उसके बाद भी महेंदर सिंग धोनी की तीन अगली तीन या चार पारिया इसी तरह की रहती है और फिर वो जाकर वाइजाग यानि विशाखा पत्नम में पाकिस्तान के खिलाफ 148 रन बनाते हैं जो की एक टरनिंग प दोनी राइज लगातार करते रहते हैं लेकिन 2078 आते आते हैं मुहमत कैफ लगबग उस कगार पर खड़े होते हैं जहां से वो टीम से बाहर होने वाले हैं लेकिन इस दोरान उन्होंने महेंदर सिंग धोनी को पूरी तरह से भाप लिया था एक खिलारी के तोर पर भी उन् मैं इस तरह से कप्तानी नहीं करूँगा मैं इस तरह से विग्यट कीपिंग नहीं करूँगा उनका पूरे करियर को देखें तो बहुत अनॉर्थ consumers रहा है उनका पूरा करियर लेकिन हमांध के लिए जिस में कोई computing नहीं नहीं लेकिन आप यह जरूर कह सकते हैं कि मुखं बात में उनके पहली पारी महीं महिंदर सिंग दोनी को बिलकुल सही पहचान लिया था जब वो शूने पर आउट हुए थे ड्रेसिंग रूम में गए और मुहमद कैफ ने उनसे माफी मांगी कि तुम्हारा पहला मैच था मैंने तुम्हें रन आउट करा दिया और मुझे पत महिंदर सिंग दोनी को जो भी लोग आलोचक हैं जो भी उनके खास तौर पर यह कहने वाले कि उन्हें अपने गेम के बारे में नहीं पता है उनके लिए एक बहुत अच्छा संदेश महमद कैफ ने दिया है हमारे इस वीडियो को जरूर आप लाइक कीजिए शेयर कीजिए कॉमेंट कीजिए और इसके साथ साथ सब्सक्राइब भी कीजिए हमारे चैनल को और इसके साथ साथ हमने महिंदर सिंग दोनी पर कई सारे वीडियो की है तो आप निशित तोर पर उन वीडियो को भी देख सकते लेकिन मैं जाते जाते एक बात और याद आ गई महिंदर सिं जिस तरह की पारी खेलते हैं वो उन्हें उम्मीद देती थी कि मैं अपनी तरह से क्रिक्ट खेलता रहूं कुछ खिलाडी ऐसे होते हैं जिनकी जो नाचुरल स्टाइल ऑफ बैटिंग होता है उसमें अग्रिशन नहीं होता है उसमें बड़े-बड़े चौके शक्के लगाना नहीं होता है लेकिन क्योंकि मोहमद कैफ को पता था कि नीचे अभी महेंदर सिंग धोनी का आना बाकी है तो मैं अपने गेम के हिसाब से चीजों को खेल सकता है और मुझे रन रेट की चिंता करने की ज़रत नहीं है अगर 6 या 7 के रन रेट से भी रन बनाने होंगे तो भी रन बन जाएंगे क्योंकि नीचे महेंदर सिंग धोनी खड़े हुए हैं और वो किसी भी आस्किंग रेट को पूरा कर सकते हैं और देखे न फिर श्रलंका के खिलाब जब महेंदर सिंग धोनी 183 रन बनाते हैं तो सब को यह पता चल जाता है कि अब यह भारती टीम वो टी एग्रेशन का राइज, मिडल ओर्डर के सबसे बड़े आप कहले योधाओं का राइज वो एक ही वक्त पे हुआ है उससे पहले युगराद सिंग भी कोई बहुत बड़े खिलाडी नहीं बन चुके थे हाला कि युगराद सिंग बहुत प्रॉमिसिंग टालेंट थे और उ हुआ हुआ है